PTM ने जितने भी cashback बाटे हैं आप उसका वपस लेने का समय आ दिया है Hello Financial Fighter मेरा नाम है लोकेश्टिवारी and Be Financially Free चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है So last video में हमने चेक किया था PB Fintech के बारे में उसका IPO आने वाला है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है आपको लिंक यहाँ पे मिल जाएगा और description में भी मिल जाएगा आप वीडियो भी देख सकते हो So आज हम जिस IPO के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है Paytium Yes So आपने भी Paytium का नाम तो जरूर सुना होगा यहाद है वो एड Paytium करो Yes वो अपना IPO भी लेकर के आ रहा है बहुत सारे cashback बांते हैं Paytium ने अब IPO के बारे हैं So चलिए डीटेल में चेक करते हैं Paytium के बारे में What is this company about? What is the business model? Social connect, founding team members, investors Total user reach, future of this particular industry Competitors कौन कौन है Paytium के Balance sheet या report card कैसा है And then IPO detail Brokerage house recommendation And then X factor कि Paytium के पास क्या क्या स्पेशल है और हमें क्यूं apply करना चाहिए या नहीं करना चाहिए जो भी conclusion है वो हम last में देखेंगे And at the last time I'm going to share मैं इस IPO में apply करने वाला हूं या नहीं So चलिए एक एक करके शुरू करते हैं So first question, Paytium क्या है So Paytium एक Fintech company है 2010 में इसको found किया था Vijay Shikhar Sharmani Purely ये Fintech के domain में थी उस वक्त इन्होंने जब चालो किया हुआ था तो ये एक mobile wallet system था बाद में धीरे-धीरे evolve होते होते इन्होंने और भी बहुत सारे Financial businesses में अपने पैर पसार है और इसको बहुत बड़ा कर दिया है फिलाल इस company को So Paytium इनका brand value है अगर आप actual company का नाम देखोगे It's a 197 communication ठीक है? So ये company का नाम है So Paytium जो है financial service provide करने का काम करता है उसमें से हमने एक का नाम देख लिया wallet services इसके अलावा Paytium mall है Paytium lending भी है Digital gold भी ऐसे बहुत सारी चीज़े है वो सारी चीज़े हम डीटेल में देखेंगे So इनका business model क्या है? So इनका business model है बहुत सारे बन गए है अलग-अलग So हम detail में देखेंगे बट उसमें से कुछ जो main business model है वो हम अभी देख लेते हैं So जो इनका सबसे main business model है वो है Ptm wallet इसके अलावा इनका recharge का भी business है E-commerce, verticals भी है उसके अलावा digital gold में भी ये involved है So ये जो इनके different verticals है यहाँ से इनको major revenue आता है Next segment, social connects लोग इनके बारे में जानते हैं, नहीं जानते हैं, क्या scene है So आर Ptm को अनो all over India जानता है क्योंकि इन्होंने इतना heavy brand value अपना create किया इतना heavy advertisement किया है आपने देखा होगा Ptm IPL भी हुआ था I think और cricket को भी sponsor किया था वो बड़े-बड़े ground में Ptm लिखा रहता था और फिर इनके ads भी आता है थे Ptm करो So उस तरीकी से लोगों के दिमाग में Ptm तो बहुत ही common तरीकी से बैठा हुआ है Number one Number two इनका app यार इतना deep penetration है कि लोग जानते हैं actually Ptm को So उस मामले में definitely इनका social connect तो बहुत ही clear है जैसे Zometo का नाम हर कोई जानता है वैसे ही Ptm का नाम भी हर कोई जानता है क्योंकि ये direct B2C company है So इनके main founder जो है Fijay, Shekhar, Sharma 2010 में इनों ने ये company found की हुई थी यार वो 2017 में one of the youngest billionaire भी बन गये थे इंडिया के हिसाब से So ये सब कुछ possible हुआ Ptm के वज़े से इनों ने इतना अच्छा business इतने इची company, business नहीं बोलूगा इतने इची company built की है, इतना नाम इतना बड़ा है और इतनी सारी services cater कर रहे हैं उसकी वज़े से ही ये उस मुकाम तक पहुँच पा है So इनकी capability पे तो लोगों को आप फिलहाल doubt तो नहीं है यार billion dollar company खड़ी करती है 20 billion का लगबग valuation है और क्या ही मतलब capability चेक करेंगे और अगर हम investors का part देखे तो आप देखोगे तो इसमें जो है विज़े शेकर शर्मा लगबग 14% ओन करते हैं इसके अलावा ant group which is 29% ओन करता है अगर आप देखोगे soft bank जिसने लगबग 20% का investment रखा हुआ है safe partners ने लगबग 20% का रखा हुआ AGF, Berkshire Hathway Sharma Holding Company 5% रखती है इस तरीके से इसमें इतने साथे renowned investors है soft bank है, ant group है which is Alibaba, safe partners है जिसने बहुत बड़े-बड़े investors है इन्होंने अपना भरोसा Paytm के उपर clearly दिखाया हुआ है अब हम पढ़ता है next segment की तरफ अगर आप user reach देखोगे तो Paytm की user reach यार लगबग 35 करोड के करीब है और उसके बाद जो second number है वो Paytm का है वो लगबग 11 करोड है जो कि बहुत छोटा है और उसके बाद जो आता है वो है Mobi Quick तो आप user के reach में आप देख पा रहे हो कितना heavy penetration है 35 करोड लोगों के पास इनकी service या app है अगर आप इसी को दूसरे आंगल से भी देखना चाहो तो लगभग 2 करोड मर्चेंट है इनके पास 11 करोड लोग इनके apps या services से transaction करते है टोटल जैसे कि हमने देख लिया 35 करोड के करीब users भी है यह सारे नंबर आप देख सकते हो सब नंबर million, billion में ही है बहुत बड़ी-बड़ी numbers है अगर आप future देखोगे इस industry का मतलब obviously lending, fintech की industry यह बहुत जादा तेजी से grow करने वाली है at least इंडिया में for sure कल हमने जो PB fintech का analysis किया हुआ था वहाँ भी हमने देखा था lending का जो business है जो insurance का business है वो continuously grow करने वाला है which is finance का business so PTM भी उसी segment में है जहाँ पर digital penetration हमारा इतना TG से बढ़ रहा है and wallet transaction यह सारी जीज़े बढ़ती जा रही है so वहाँ पर इनके पास बहुत बड़ा scope है numbers के मामल में भी देख लेते हैं कि किस तरह का scope इनके पास available है so अगर आप देखोगे total digital payment by value 2018 में यह 19 trillion dollar था 2021 में यह लगबग 20 ही रहा लेकिन हमारा estimation है कि 2026 तक यह लगबग 40 हो जाएगा which is doubling in next 5 to 6 years same volume के angles अगर आप देखोगे billions में यह amount है 2018 में यह लगबग 14 billion था और वो हो गया है 2020 तक आते है 21 तक आते है 43 billion और यह estimation है कि यह लगबग 1500 से 200 billion पहुँच जाएगा 2026 तक payment के मामले में तो बहुत heavy growth है करने वाला है दूसरा जो इनका lending वाला पार्ट है जो यह start करने वाले है lending क्योंकि इन्होंने PTM bank तो बना ही दिया हुआ है तो अगर आप देखोगे UK में US में फिर उसके बाद Japan China जो developed countries हैं वहाँ पे debt household debt percentage कितना penetration है जबकि इंडिया में बहुत कम है यार बहुत कम है अभी बहुत लंबा रास्ता ताय करना है हमको growth का जैसे कि कल हमने देखा भी था personal loan के मामले में अगर आप देखोगे यार किस तरीके से growth हो रही है 2020 में यह 3.6 trillion rupees है estimation है कि 2025 तक 6 हो जाएगा which is double हो जाएगा और 2030 तक यह वहाँ से फिर से डबल हो जाएगा लगबख 14% की growth मिलेगी so 2030 तक यह जाता जाता है लगबख 4X होने वाला है so अगर हमने wallet के मामले में देखें insurance के मामले में देखें lending के मामले में देखें सब मामलों में हमारी country grow करने वाली और उसका benefit इस तरह के fintech कंपनियों को मिलने वाला giant कंपनियों को मिलने वाला है so अगर हमने future के बारे में देख लिया business के बारे में देख लिया user penetration के बारे में देख लिया सब कुछ सही लग रहा है end of the day क्या यह profit बना पा रहा है balance sheet किस तरह की इनकी है वो बहुत जरूरी है सुनने के लिए सब कहानिया बहुत अच्छी लगती है लेकिन अगर balance sheet में कुछ है नहीं तो फिर क्या फायदा ठीक है तो मतलब कोई और player आके इनको खा जाएगा so balance sheet को भी एक बार देख लेते है so यह अगर आप balance sheet देखोगे यह 3 साल का data है ठीक है 2019, 2020 और 2021 पहले इस पे focus करते है so yearly अगर आप देखोगे asset को तो यहाँ पे वो 2019 से 2020 में growth है 2020 से 2021 में थोड़ा सा dip है अगर हम revenue को देखे 3500 से 3500 flat और अभी तो यह कम भी हो गया है so revenue तो यहाँ पे flat दिख रहा है अब देखते है which is profit भाई profit तो नहीं है बट पहले 4500 करोड के करीब का loss था वो लगबग 3000 करोड हो गया और अब वो बचा है 1500 करोड एक अच्छी चीज यह है कि इनके losses जो है वो continuously कम हो रहे है अब इनका June का 2020 का data देखते हैं और June का 2021 का data देखते हैं तो अगर आप देखोगे asset में कमी आई है revenue में yes growth आई है लेकिन जो इनका loss है वो बढ़ चुका है तो यार इस तरीके से यह company जो है वो loss making company है ठीक है सब कहानी सुनने के लिए अच्छी है लेकिन end of the day 10 साल हो गया 2010 में इन्होंने यह company बनाई हुई थी 2021 चल रहे है तब से यह continuously growth phase में है market acquiring के phase में है लेकिन अभी तक इन्होंने profit दर्च नहीं किया हुआ potential है बट अभी तक तो paper पे दिखा नहीं है सो अब तक हमने balance sheet देख ली अब हम IPO का detail भी देख लेते हैं कब आने वाला है कितना price है यह सारी चीज़े so IPO का open date रहने वाला है 8 November 10 November को इसकी closing हो जाएगी allotment जो है वो 15 November को मिल जाएगी अगर किसका allotment नहीं हुआ तो refund जो है 16 तारी को initiate हो जाएगा और share जो है वो 17 November को मिल जाएगे 18 November को इनके listing हो जाएगी अगर face value देखें तो यह rupees 1 की face value पे आ रहे हैं IPO का price जो रहने वाला है वो लगबग 2080 से 2150 रहने वाला है आप एक lot में 6 share अपलाई कर सकते हो minimum order आपको obviously 6 share का ही लगाना पड़ेगा issue size जो इनका रहने वाला है वो लगबग 18,000 करोड का रहने वाला है उसमें से fresh issue 8,300 करोड का बाकी जो है वो 10,000 करोड जो है वो offer for sale है मतलब जो already existing investors है उनके पास रहेगा अगर आप एक lot लगाओगे तो लगबग 12,900 की cost आएगी अगर आप 15 lot लगाते हो तो लगबग 1,93,000 की cost आएगी as a retail investor so IPA का detail तो आप हमने देख लिए आप देखते ही कौन-कौन है जो अपना share sell कर रहा है already जो existing share holders है जाहिए जाहिए बात है वही offer for sale लेख आ रहा है तो बट वो कौन है? कौन इसमें से निकलना चाह रहा है so अगर आप यहाँ पे देखोगे अगर आप देखोगे तो यह PTM का जो ecosystem है उसको मजबूत करने वाले है ठीक है retention of customer पे काम करने वाले है उसमें लगबग यह 4,300 करोड रुपया लगाएंगे इसके अलावा business initiative, acquisition strategy उसमें लगबग यह 2,000 करोड रुपया इस्तेमाल करेंगे and then general corporate purpose so इतने बहुत specific specify नहीं किया हुआ हुआ है कि 8,000 करोड का क्या करेंगे बढ़ हाँ पहली लाइन काफी थोड़ी दमदार लग रही है कि PTM ecosystem को strengthen करेंगे और user के retention पे काम करने वाला जो कि थोड़ा specific है next part is valuation valuation इसका लगबग 20 billion dollar का मिला हुआ है लगबग 8,40,000 करोड यार valuation तो बहुत हाई मिल रहा है ठीक है? वो एक अभी के लिए और वैसे भी यार ये IPO भी लोग इसी समय लेके आता है जब उनको valuation high मिले market एक दम दोड रहा हो लोग एक दम आतूर हो पैसा लगाने के लिए ये भी इस IPO rush का फैदा उठा रहे है next is brokerage house recommendation यार कोई अभी फिलहाल अभी तक तो कोई brokerage house recommendation है नहीं इसके बारे में अगर आता है तो मैं definitely आपको update करूँगा मेरा view क्या है? अगर आप मुझसे पूछोगी कि क्या मैं invest करूँगा तो मैं देखूँगा ये अगर बहुत चादा listing gain मिल रहा होगा 60-70% तो मैं सिर्फ listing gain के लिए apply करूँगा that's it मैं अभी invest नहीं करने वाला एक और funny fact मैं आपको बजाता हूँ कि मुझे तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि PTM ने जितने भी cashback बाटे है न अब उसका वापस लेने का समय आ गया है तो उसने public को पहले तो बहुत सारे cashback बाटे फिर लोगों को लेकर आ अपने platform पे 35 करोट से जादा लोग उसके platform पे है अब पैसा कैसे निकाले जो cashback से पैसा दिया है वो पैसा वापस लेना पड़ेगा तो अब वो लेकर के आ गया है एक घाटे वाली कमपनी को IPO के तोर पे और इतना perfect timing उन्होंने चूज किया हुआ है कि हर को यह उन्हों fintech fintech सोच रहा है और market अलड़ी एकदम top पे बैठा है अटराजार प्लस के करीब पहुँच रहा है तो लोगों को लग रहा है यार बस यही कमपनी है फटा-फट लपक लो बट मेरा भी विए है कि अगर कोई कमपनी घाटे में है 10 साल रन करने के बावजूद कितना भी growth है इस वक्त investment करने का सही समय नहीं है नहीं तो फिर यह वही वाली बाद हो जाएगे कि जितने भी आपने cash pack लिए है वो सब आप लोटा दे रहे हो एक बार market जब settle down होगा तो इनके prices में जरूर कुछ न कुछ correction तो आना ही चाहिए और हाँ अगर आप investment करना ही चाहते हो तो अगले कुछ quarter इनके result पे नजर रखो अगर इनका result continuously improve होता जा रहा है तो आप investment करो जल्दी कौन सी है है ना जो retail investor का सबसे बड़ा reason होता है ना पैसा नहीं बना पाने का या wealth नहीं create करने का stock market से वो यही एक reason है कि वो company यां ही सही select नहीं करते हैं अगर आप listing gain के लिए जाना चाहते हैं तो आप listing gain के लिए जाने बट investment के लिए अभी मैं बोलूँगा ये मेरे perspective से इतना उची समय नहीं है बाकि आपका पैसा है आप को ले सकते हो ना वी आर इन दे लास सेग्मेंट विच इस X Factor X Factor के मामले में अगर आप देखोंगो न brand value इनकी बहुत amazing है बहुत amazing है हर बच्चा बच्चा जानता है BTM के बारे में almost जितने भी finance से जोड़े लोग हैं सब इसके बारे में जानते हैं इंडिया में जो next wave है पहले कैसे आई थी हमारी एक wave dot com की तरह internet वाली company है फिर उसके बाद e-commerce e-commerce में इतने बड़े-बड़े giant हमने बनाए इंडिया ने at least अब जो नई wave आ रही है वो है fintech की जैसे कि हम देख रहे हैं कि 3-3 fintech के IPO आ चुके हैं इसके पहले finobank आ चुका है फिर अभी pb fintech आ गया है और अब ptm भी आ रहा है तो fintech की भी बहुत सारे ipos आ रहे हैं ये अगले 5 साल fintech का बहुत boom रहने के बहुत जादा संभावन है इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहार इन्होंने बहुत सारे product बनाए हुआ 2009 के करीब इन्होंने ptm launch किया था 2012 में ptm gateway बनाया 2014 में ptm wallet बनाया 2015 तक आते हैं सब qr code, movie ticketing, bill payment ये सारी चीज़े launch कर दी इन्होंने 2016 में flight ticketing launch कर दी 2017 में ptm bank इन्होंने launch कर दी फिर ptm gold, fast tag, event ticketing भी इन्होंने launch कर दी फिर अगर आप 2018 में देखोगे तो ptm first game, post paid फिर उसके बाद ptm money इन्होंने launch कर दिया 2019 में आते हैं इन्होंने sound box launch कि आपने आसपास देखा होगा जब आप payment करते हो तो sound box बोलता है कि इतना payment आपने receive किया उसका एक purpose भी था क्योंकि क्या हो रहाता कि बहुत सारे लोग app का duplicate बनाके लोगों को fool कर रहे थे बिचारे simple simple लोगों को तो इन्होंने वो फिर audio दे दिया कि जब payment होगा तो उसी उसमें से audio आएगा और audio आएगा तो आप confirm कर लेंगे इसके अलावा अगर आप X factor में देखोगे न demonetization का इनको बहुत बड़ा फाइदा मिला था बहुत बड़ा फाइदा मिला था and second ये lockdown का भी इनको फाइदा मिला हुआ है इससे digital payment जितना penetration heavy होता जाएगा PTM को उतना फाइदा मिलता जाएगा so अगर आप 2021 में अगर आप देख रहे हो finance की हर चीज लगबा ये cover कर लेना चाहते है इसी को इनका X factor कहते है मतलब इनका जो zeal है जो founder की ये नो grow करने की जो fast आगे बढ़ने की ये एक बहुत X factor वाली चीज है क्योंकि एक point के बदे नो founder थोड़ा रुख जाते हैं, stable हो जाते हैं इनका acquisition और ये आप जो चीज़े देख रहा है जिस तरीके से इनने अपने आपको बढ़ाया है ये बहुत बड़ा X factor है आपको ये analysis कैसा लगा आप IPO में खुद apply करने वाले है या नहीं है और अगर हाँ आपके कोई सुझाओ है तो definitely आप comment section में मुझे बताईए so मिलते हैं next video में thank you so much